Hello and welcome to ElectricalWithAshish. आज का हमारा टॉपिक है compensation theorem. Compensation theorem के बाद एक और टॉपिक है star delta, delta star transformation. उसके बारे में हम लोग इसके बाद वाले वीडियो में चर्चा करेंगे। वो लास्ट वीडियो रहेगा DC Network theorem का। आज हम देख लेते हैं compensation theorem की जो सेकेंड लास्ट टॉपिक है। तो if the resistance of any branch of a network is changed from R to R plus del R, ठीक है, अगर किसी भी ब्रांच का जो रेजिस्टेंस है सपोज 10 ओम्स है, उसको हम लोग चेंज कर देते हैं 20 ओम्स में, ठीक है, तो 10 टू 20, तो 10 प्लस एक्स और 10 प्लस डेल आर, तो डेल आर कितना हो जाएगा, चेंज इन रेजिस्टेंस कितना होगा, 10 ओम्स, ठीक है, फॉर एग्जांपल मैंने ले लिया। Where the current was originally I, suppose current कितना होगा इनिशियली, कुछ भी ले लीजिए 5 ampere, 6 ampere, then the change of current at any point in the network may be calculated by assuming that an EMF minus I del R has been introduced into the modified branch while all other sources have their EMF suppressed and are represented by their internal resistances only. ठीक है, एक एग्जाम्पल के साथ हम इसे और क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो देख लेते हैं एक एग्जाम्पल। ये हमारा सोर्स ऑफ ईएमएफ है 50 वोल्ट का, ठीक है, यहाँ पे हमारा 20 ओम का रेजिस्टर है, यहाँ पे 10 ओम का रेजिस्टर है और यहाँ पे 10 ओम का रेजिस्टर है। क्लियर। अब इसमें क्या हो रहा है, इसको हम लोग चेंज करेंगे, इस 10 ओम के रेजिस्टर को हम लोग 20 ओम्स कर देंगे, ठीक है, 20 ओम्स कर देते हैं और बाकी सब पैरामीटर सेम रहते हैं। 20 ओम यहाँ पे, 10 ओम यहाँ पे, यहाँ पे 50 वोल्ट का जो, अ, रेजिस्ट, अ, वोल्टेज सोर्स था उसे हम लोगों ने सप्रेस कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा होता है, into the modified branch while all other sources of EMF have the EMF suppressed and are represented by their internal resistances only. तो वोल्टेज सप्रेशन हो गया यहाँ पे, यहाँ पे इंटरनल रेजिस्टेंस कुछ भी नहीं है तो वो, वो वही का वही रहेगा, ठीक है। तो और यहाँ पे हम लोगों ने minus I del R introduce किया है, ठीक है। आई कैसे कैलकुलेट हुआ, आई अब हम लोग इसमें आते हैं, बेसिकली हुआ क्या है, तो ये 50 वोल्ट का वोल्टेज सोर्स है, ये दोनों रेजिस्टेंसेस हैं 10 10 के, तो ओवरऑल 5 हो जाएगा, 5 प्लस 20 25 हो जाएगा, 25 ohms and 50 volts gives you I1 as 2 amperes. Clear? I2 is equal to I3 is equal to 1 ampere, ठीक है। 2 ohms 2 parts में डिवाइड होगा, इक्वल रेजिस्टेंसेस हैं तो 1 ईच, ठीक है।
Now suppose ये मैंने बता दिया आपको, ये चेंज हो गया है टेन ओम्स में, तो वोल्टेज कितना इंट्रोड्यूस हुआ है यहाँ पे, माइनस टेन वोल्ट्स का। यहाँ पे माइनस कैसे, ये, ये पॉजिटिव से नेगेटिव डायरेक्शन में कन्वेंशनल करंट का फ्लो दिखा रहा है, और यहाँ पे क्या हो रहा है, पॉजिटिव से नेगेटिव में करंट का फ्लो दिखा रहा है, इसीलिए दोनों क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज हैं, इसीलिए नेगेटिव डायरेक्शन, इसीलिए माइनस टेन वोल्ट का यहाँ पे वोल्टेज सोर्स दिखलाया गया है, ठीक है, since 50 volts and 10 volts are in opposite directions. तो इस केस में हम लोग क्या नोट करेंगे, यहाँ पे वन ईच था, यहाँ पे टू ओम था, यहाँ पे 50 वोल्ट था। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे भी हम लोग सिमिलर तरीके से कैलकुलेट करेंगे, 10 और 20, 10 और 20 का कितना आएगा, one by twenty plus one by ten is equal to one by R, ठीक है। तो वो कितना हो जाएगा, वो कैलकुलेट कर लेते हैं हम लोग, one by R is equal to one by twenty plus one by ten, which is equal to twenty one plus two, which is equal to three by twenty, ठीक है। ये आर आ जाएगा, तो आर इज इक्वल टू कितना, ट्वेंटी बाई थ्री ओम्स, ठीक है, यहाँ पे, और plus twenty ohms overall, R T, R T हो जाएगा twenty ohms plus twenty by three ohms, तो इसका कुछ डेफिनेट वैल्यू होगा, ठीक है। ये हम लोग को निकल गया, तो हम लोग इंडिविजुअल ब्रांचेस में करंट्स कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग के सी एल लगाएंगे, ठीक है, और इसमें टोटल कितना आएगा उस, उसके हिसाब से कैलकुलेशन इजी है, हम लोगों ने अभी तक इतना पढ़ लिया है, ठीक है। तो ये हो जाएगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा सप्रेस्ड वोल्टेज सोर्स था उसे हम लोग वापस से ले आएंगे, तो ये 50 वोल्ट का यहाँ पे आ जाएगा, ये 10, ये 20, ये 20, ठीक है। तो इनिशियल से क्या चेंज हुआ, यहाँ पे 20 50 सेम है, 10 10 सेम है, यहाँ पे 10 की जगह में 20 है। तो क्या चेंज आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे मैंने पहले से कैलकुलेट कर रखा है, यहाँ पे 1.875 एम्पियर्स यहाँ पे आएगा, यहाँ पे 1.25 एम्पियर्स आएगा और यहाँ पे 0.625 एम्पियर्स आएगा। तो यहाँ पे 1 एम्पियर था तो यहाँ पे 0.625 एम्पियर, यहाँ पे करंट ड्रॉप हो रहा है। करंट ड्रॉप क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे रेजिस्टेंस इंक्रीज हो रहा है इस ब्रांच में, क्लियर। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे, अ, 1 एम्पियर था, यहाँ पे 1.25 एम्पियर्स है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो एक्स्ट्रा करंट इधर फ्लो नहीं हो रहा है वो इधर जाके फ्लो हो रहा है, ठीक है।
और ओवरऑल जो रेजिस्टेंस है वो चूंकि पहले वाले से ज़्यादा है, इसीलिए ओवरऑल करंट डिक्रीज हो रहा है। Clear? So this is all about compensation theorem. I hope you understood this. अगर आपको कोई भी डाउट है इसके बारे में तो please write in the comment section. Okay, thank you very much. Happy Independence Day to all of you. Thank you.